नमस्कार दोस्तों, Kamyabitak यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर स्वागत है। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं हरियाणा पुलिस कांस्टेबल की परीक्षा तिथि। ये महिला और पुरुष दोनों की तिथि, कब इनका एग्ज़ाम आयोजित किया जाएगा। तो वीडियो को आप अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। हरियाणा पुलिस में सिपाही की भर्ती परीक्षा 25 अगस्त को आयोजित की जाएगी। पुरुष सिपाही के लिए लिखित परीक्षा कुरुक्षेत्र करनाल में आयोजित की जाएगी, जबकि महिलाओं के लिए परीक्षा पंचकुला में आयोजित की जाएगी। 6000 पदों के लिए कुल चौरासी केंद्रों पर चौबीस हज़ार तेईस, चौबीस हज़ार तीन उम्मीदवार परीक्षा में शामिल होंगे, जिसमें से उन्नीस हज़ार आठ सौ बाईस, उन्नीस हज़ार आठ सौ बाईस उम्मीदवार पुरुष हैं और चार हज़ार एक सौ इक्यासी उम्मीदवार महिला हैं। छः हज़ार में से पाँच हज़ार पद पुरुषों के लिए हैं और जबकि एक हज़ार पद महिलाओं के लिए हैं। परीक्षा का परिणाम 6 अक्टूबर के बाद घोषित किया जाएगा। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के चेयरमैन हिम्मत सिंह ने बताया है कि अभ्यर्थियों की सुविधाओं के लिए परीक्षा केंद्र पर तक ले जाने लाने के लिए हरियाणा परिवहन की बसों को निःशुल्क यात्रा की सुविधा दी जाएगी। आयोग के आयोग का लक्ष्य है कि पुख्ता प्रबंधों के साथ परीक्षा नकल रहित आयोजित की जाए। इसमें किसी प्रकार की इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, हिडन कैमरा, अन्य उपकरण लाने की अनुमति नहीं होगी। महिला अभ्यर्थी अपने कानों की बाली, ध्यान से सुन लीजिए, कानों की बाली, नोज पिन, अन्य ज्वेलरी पहनकर ना आएँ। अगर ये पहन के आते हैं तो आपको ये उतरवा दिए जाएंगे। 24 अगस्त को आयोग के सदस्य जिला मुख्यालय पर उपायुक्तों, पुलिस अधीक्षक व परीक्षा संचालन के लिए नामित जिला मजिस्ट्रेट और अन्य अधिकारियों के साथ बैठक की जाएगी। और आपको बता दें कि आपकी जो परीक्षा है परसों यानी 25 अगस्त को आयोजित की जाएगी। आप अपने पुख्ते इंतजाम कर लीजिए। और यह परीक्षा पुरुषों के लिए करनाल और कुरुक्षेत्र में, जबकि महिलाओं के लिए पंचकुला में आयोजित की जाएगी। और निःशुल्क बस यात्रा के द्वारा आप परीक्षा केंद्र पर आ जा सकते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दीजिए। कमेंट करना भी ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।